अच्छा, अब जब डिस्ट्रैक्शन की बात आई कि बाहर आउटसाइड से थोड़ा डिस्ट्रैक्शन, तो एक एक जो बड़ा क्वेश्चन यहाँ पे स्टूडेंट्स के लिए अभी आज के टाइम पे होता है कि सोशल मीडिया से जो डिस्ट्रैक्शंस हैं उनसे कैसे बचा जाए, तो उसको आपने कैसे मैनेज किया पूरे इस अपनी प्रिपरेशन जर्नी में?
सर सोशल मीडिया की बात करें तो मैं वैसे तो खुद मीन्स ऐसा नहीं कि मैं खुद इंगेज्ड हूँ, जैसे मैं पोस्ट कर रहा हूँ कुछ, लेकिन मैं ट्विटर खोल लेता था, फेसबुक वगैरह मैंने हटा रखा था अभी, ट्विटर वगैरह मैं खोल लेता तो उससे क्या है दुनिया में क्या चल रहा है पता चलता रहता है। लेकिन फिर भी लास्ट कुछ टाइम में मैं वही है कि कभी-कभी जैसे मान लीजिए रात में सोने जा रहा हूँ तो थोड़ी देर देख लिया। वैसे मैंने मैं बोलूँ तो लास्ट वन टू मंथ में खुद को थोड़ा आइसोलेट करने की कोशिश की इन चीज़ों से, अभी भी मैं कर रहा हूँ, बहुत ज़्यादा मैं इंगेज नहीं रहता हूँ, लेकिन वही है कि ये पर्सन टू पर्सन डिपेंड करता है कि आप कैसे मैनेज कर सकते हैं। कुछ लोग होते हैं जो मैनेज कर लेते हैं हर तरफ से, कुछ लोग होते हैं जैसे जैसे मैं जैसे स्पोर्ट्स वगैरह देखता हूँ, तो फीफा वर्ल्ड कप चल रहा था, एग्जांपल देना चाहूँ नवंबर दिसंबर में, तो मैं मैचेस देखता था रात में, लेकिन ये था कि मैं मीन्स उस मुझे इंटरेस्ट था स्पोर्ट्स में, मैं देखता था, तो उस समय तो खैर टाइम था तो मैं देख लेता था, लेकिन उसके बाद मैंने थोड़ा अवॉइड करने की कोशिश की। तो वही है सर, होता क्या है कई बार मान लीजिए हमारे पास दो घंटे का फ्री टाइम है, तो मान लीजिए हमें लगता है वो देख लिए, तो मुझे ऐसा लग रहा, ऐसा फील होने लगा था कि मान लीजिए मैं दो घंटे कुछ कर रहा हूँ, तो उसकी जगह रेस्ट करना मैं प्रीफर करता था कि खुद जैसे मान लीजिए उससे क्या होता है थोड़ा माइंड रिलैक्स रहता है।
माइंड भी थोड़ा सा रिलैक्स हो जाएगा और एनर्जी।
अब ऐसे में क्या है कहीं कहीं हम बिजी हैं, कहीं मूवीज या टीवी सीरीज या स्पोर्ट्स कुछ भी देख रहे हैं, तो ऐसा लगता था कि दिमाग थोड़ा, माइंड थोड़ा थक गया, जब पढ़ने बैठेंगे तो उसका इफेक्ट कहीं ना कहीं पड़ता है sir.
Hello student, this is Anand Sheikh Vashisht and I welcome you all on GATE Adda247. तो gate 23 का रिजल्ट आ चुका है और GATE Adda247 ने इस बार अपना फर्स्ट बैच था और झंडे गाड़े हैं रिजल्ट में। आज के सेशन में हम एक ऐसे पर्सन के साथ इंटरेक्ट करने वाले हैं जो डेफिनेटली आपको मोटिवेट करेगा, इस चीज़ के लिए नहीं कि वो सक्सेसफुल हुए, उनका रैंक अच्छा आया, इस चीज़ के लिए भी जब जहाँ सब लोग हार मान जाते हैं उन्होंने हार नहीं मानी और एक अच्छा रैंक पाया। अब वो हार मानने वाली बात क्या हो जाती है, जनरली स्टूडेंट्स जो एक साल दो साल तक ड्रॉप कर चुके होते हैं तो उसके बाद वो डीमोटिवेट हो जाते हैं। लाइक अभी भी गेट का जब रिजल्ट आया था तो उस रिजल्ट के अनाउंसमेंट में हम जब लाइव सेशन ले रहे थे तो कुछ स्टूडेंट्स बोल रहे थे कि सर ये मेरा अटेम्प्ट था, इस बार मेरे मार्क्स जो हैं एज एक्सपेक्टेड नहीं आ रहे हैं, तो सर मैं तो डीमोटिवेट हूँ, क्या मुझे अपनी प्रिपरेशन छोड़ देनी चाहिए क्या? डेफिनेटली आप इस सेशन को देखने के बाद और हमारे साथ जो आज के रैंकर जुड़े हुए हैं इनसे इंटरेक्शन करने के बाद आपको मोटिवेशन मिलेगी और आप ऐसा कभी नहीं सोचेंगे।
तो चलिए मिलते हैं आज हम GATE 23 में इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में, जिनका रैंक आया है 36। तो हमारे साथ जुड़े हुए हैं मिस्टर Sumit Kumar. तो congratulation Sumit।
Thank you very much.
तो सबसे पहले तो सुमित, आपकी जो ये जर्नी को थोड़ा सा मैंने ब्रीफ किया, इसके बारे में जानेंगे थोड़ा सा, क्योंकि स्टूडेंट जो हैं वो ये जानना चाहेंगे कि आपका आ, क्या बैकग्राउंड रहा, किस कॉलेज से आपने पास आउट किए और कब पास आउट किए और क्या थोड़ी सी स्ट्रेटजी रही, थोड़ा सा फैमिली के बारे में बताएंगे। सबसे पहले तो उससे पहले तो फील कैसा आ रहा है ये बता दें एक बार।
सर एक्चुअली अच्छा लग रहा है, मीन्स इतने सालों की मेहनत के बाद एक जो मीन्स सपना टाइप होता है कि अंडर फिफ्टी मेरा एम था, तो अचीव करने के बाद ऑब्वियसली अच्छा लग रहा है।
अच्छा, तो ये जब रिजल्ट जब आने वाला था, जैसे कल रिजल्ट जब आने वाला था, तो उससे पहले आपको लगा था क्या कि इस बार तो मिल जाएगा? क्योंकि काफ़ी टाइम से आप अप्रोच कर रहे थे और काफ़ी टाइम से अटेम्प्ट भी कर रहे थे, तो हर बार कुछ ना कुछ फीलिंग आती होगी, तो इस बार कुछ डिफरेंट फीलिंग थी या वही सी फीलिंग थी?
एक्चुअली सर जब मैं लास्ट मंथ में जब जनवरी में जब मैं टेस्ट वगैरह दे रहा था तो मेरा एक एम था इस बार कि मैं अपना हंड्रेड परसेंट दूँ, क्योंकि sir last year due to some reasons I couldn't attempt the GATE exam very well, means अपना पूरा पोटेंशियल दे के मैं नहीं कर पाया था। तो मेरा एक जो मेन एम था कि मैं इस बार डिसअपॉइंटेड खुद के एफर्ट से ना रहूँ। तो मेरा ये नहीं था कि मुझे अंडर फिफ्टी लानी है, अंडर हंड्रेड लाना है, ये था कि मैं अपनी तरफ से हंड्रेड परसेंट दूँ, मैं डिसअपॉइंट ना हूँ, रैंक जो आएगी देखा जाएगा।
तो मतलब आपने मल्टीपल अटेम्प्ट किया, और जब मल्टीपल अटेम्प्ट की बात आ रही है तो यहाँ पर जो व्यूअर्स हैं, जो स्टूडेंट्स हैं, वो सोच रहे होंगे कि एक अटेम्प्ट, दो अटेम्प्ट, तो कब आप पास आउट हुए और कितने, कौन सा अटेम्प्ट था ये?
सर मैं पास आउट था 2018 में, ट्रिपल I T Jabalpur से सर मैंने ग्रेजुएशन की बीटेक। तो सर मैं 18 के बाद से मीन्स प्रिपरेशन कर रहा हूँ। बीच में सर कोविड के टाइम में एक दो एक साल कह सकते हैं सर मैं नहीं कर पाया ढंग से। उस समय मैं घर पे था तो थोड़ा लैग आया, तो वही तो सर मैं एक्चुअली अगर सीरियसली बोलें तो मैंने तीन अटेम्प्ट तो दिए हैं सीरियसली।
और कोविड का टाइम तो उस टाइम पे बहुत डिमोटिवेटिंग भी रहा होगा, क्योंकि जो लोग भी स्टूडेंट्स प्रिपरेशन कर रहे थे उन लोग के लिए एक ऑप्शंस कम थे, क्योंकि उस टाइम तक ऑनलाइन में इतनी अच्छी तरीके से इतने अच्छे से प्रिपरेशन करवाने वाले ऑप्शंस भी ज़्यादा नहीं थे और ऑफलाइन क्लासेस भी एक तरीके से एकदम से स्लम्प आ गया था। तो जो स्टूडेंट्स सीरियसली होकर के प्रिपरेशन कर रहे थे उनके लिए ब्लैकआउट हो गया था। तो वो फेज़ एक बार आपको निकाला आपने और उसके बाद इतनी अच्छी सक्सेस पाई, तो उसके लिए बहुत एक तरीके से अंदर से स्ट्रांग रहे होंगे आप, है ना?
जी सर। सर कोविड के टाइम हाँ उस समय एक तो मैं उस समय घर पे था तो थोड़ा पढ़ाई में भी ब्रेक आ गया और एक कोई मोटिवेशन भी नहीं मिल रहा था कि उस समय कोई वैकेंसी भी डाउन थी और उस समय मीन्स पढ़ाई में भी ब्रेक था तो होता है ना जब दोबारा स्टार्ट करने के लिए फिर जैसे मैं क्या था ऑफलाइन कहीं क्लासेस इस समय लास्ट टाइम मैं
अच्छा, आपने 2018 में जब पास आउट हुए आप, तो उस टाइम पे कॉलेज के साथ भी अटेम्प्ट किया था?
यस सर कॉलेज के साथ दिया था।
जी, उस टाइम पे फर्स्ट अटेम्प्ट में क्या रहा आपका रिजल्ट?
सर फर्स्ट अटेम्प्ट में मैंने एक्चुअली पूरे सब्जेक्ट पढ़ के नहीं दिया था, चार सब्जेक्ट पढ़े थे जिसमें तीन अच्छे से किए थे, तो उस समय मेरी ट्वेंटी थ्री हंड्रेड रैंक थी लगभग।
अच्छा, 2300 रैंक थी। तो कई बार स्टूडेंट्स तो क्या होते हैं कि जब 2000 प्लस रैंक है तो सोचते हैं कि हमारे लिए तो है ही नहीं है एग्जाम, हमें छोड़ देना चाहिए। लेकिन आपने शायद मुझे लगता है कि कॉलेज के साथ प्लान कर लिया होगा कि मुझे गेट में ही जाना है।
यस सर।
अच्छा।
सर मेरा ये था मतलब गेट नहीं मीन्स था कि गवर्नमेंट सेक्टर में जाना है इंजीनियरिंग कोर में, और जैसे पी एस यूज़ हैं, डिफरेंट पी एस यूज़ हैं, ई एस है मेनली, जैसे ट्वेंटी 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 के आसपास मेरा ई एस ज़्यादा फोकस था गेट से, तो उस समय जैसे रेलवे हट गया तो थोड़ा उस समय डिमोटिवेशन डिमोरलाइज हुए क्योंकि मैं ट्वेंटी ट्वेंटी में अच्छे से दिया था ई एस, तो उस समय नहीं हो पाया, तो वही सर मीन्स गवर्नमेंट सेक्टर था मैंने।
हम्म। अच्छा। हम्म। डिमोरलाइज हो गया। हम्म, हम्म। हम्म। अच्छा, तो इस बीच में 2018 से लेके gate 23 को क्लियर करने तक के बीच की जर्नी का स्टार्ट किया आपने कॉलेज के साथ, सबसे पहले अटेम्प्ट किया, 2300 रैंक रहा। फिर उसके बाद अपना आपने प्रिपरेशन किया 2019 के बाद, फिर उसके बाद थोड़ा सा कोविड के टाइम पे थोड़ा अप डाउन हो गया। अच्छा, इस बीच में फिर आपके आ, क्योंकि गेट से आपका ऑब्जेक्टिव था कि मुझे कोई पीएसयू लेनी है या आ, मुझे इंजीनियरिंग सर्विसेज की तरफ भी थोड़ा सा आपका ओरिएंटेशन बना, मतलब आपने ये प्लान किया हुआ था कि मुझे एक टेक्निकल फील्ड में ही रहना है, जॉब की तरफ नहीं जाना है। तो बीच में कभी जॉब करने के बारे में सोचा आपने या बिल्कुल नहीं सोचा?
सर एक्चुअली मेरा कॉलेज टाइम से ही मीन्स ये था कि मुझे प्राइवेट सेक्टर से बिल्कुल मीन्स इंटरेस्ट नहीं था जाने का, कॉर्पोरेट में मेरा जाने का बिल्कुल भी मन नहीं था, तो मैं गवर्नमेंट में जाने की हमेशा से सोच रहा था टेक्निकल फील्ड में। तो सर ऐसा तो नहीं आया कभी, लेकिन हाँ कुछ टाइम था जैसे इस, इस ईयर मेरा ये था कि ये मेरा, मैं ये सोच रखा था कहीं ना कहीं कि ये मैं फाइनल अटेम्प्ट दूंगा गेट, और अपना हंड्रेड परसेंट देने की कोशिश की मैंने। और आ, मेरा जैसे इस बार वो एक आईएमडी का साइंटिफिक असिस्टेंट आया था तो सर उसमें भी हो गया था, तो मैं वो भी थोड़ा ढंग से दिया था कि इस बार कहीं ना कहीं तो मैं ज्वाइन कर लूँगा अगर दूंगा।
अच्छा, स्टूडेंट्स को मैं यहाँ पर बता दूं कि जब एक बार ठान लेते हैं तो फिर उसके बाद लगातार लाइन के साथ एग्जाम क्लियर होने लगते हैं। जैसे सुमित ने बताया एसएससी आईएमडी का एग्जाम भी क्लियर हुआ, और मैं कॉन्ग्रेचुलेट करूंगा कि सुमित का अभी इंजीनियरिंग सर्विसेज का भी जो प्री एग्जाम है वो क्लियर हो चुका है और अभी मेंस की तैयारी कर रहे हैं। तो डेफिनेटली जब एक गाइडेंस अच्छे तरीके से मिलती है तो आप एक उस लेवल पर पहुंच जाते हैं कि उसके बाद फिर एग्जाम सारे क्लियर होने लग जाते हैं। तो इस साल स्पेशल ऐसा क्या हुआ, जैसे आपने बताया कि पिछली लास्ट आपका जो रैंक था गेट में वो 1000 के अराउंड था, 900 के अराउंड था, तो उस 1000 से आप 36 पर आ गए, ऐसा क्या आपने किया? और स्टूडेंट्स को भी बताइएगा कि वो जो लोग स्टूडेंट्स हैं जो ये सोच रहे हैं कि हमें भी अंडर 100 रैंक में आना है, उनको क्या प्रिपरेशन स्ट्रेटजी होनी चाहिए, उनको कब प्रिपरेशन स्टार्ट कर देनी चाहिए, क्योंकि you are the experienced one person, ठीक है। आपको एक साल का नहीं, आपको इतने टाइम में क्या क्या आपने गलतियां की उन सब का एक्सपीरियंस हुआ है, तो किस टाइम पर अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर देनी चाहिए सो that जो भी यहाँ पर व्यूअर्स हैं वो भी अंडर हंड्रेड जो है रैंक अटेम्प्ट कर सके।
First of all last year मेरा था मीन्स गेट अच्छा नहीं गया, तो उसके बाद मेरा ऐसा मुझे ऐसा लग रहा था कि मेरी प्रिपरेशन तो है लेकिन थोड़ा स्कैटर्ड वे में है, तो वही मैं थोड़ा ऑर्गेनाइज्ड वे में कुछ चाहता था कि कोई सोर्स है, तो मुझे वही मैं यूट्यूब में कहीं कहीं देखा था, तो गेट यही अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन का देखा था, तो मैंने फिर देखा तो मैंने इसका हाँ।
हाँ, हमने अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन ने लास्ट ईयर ही यूट्यूब चैनल लॉन्च किया था, गेट की प्रिपरेशन अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन ने लास्ट ईयर स्टार्ट की थी, तो आपने वो यूट्यूब चैनल को देखना स्टार्ट किया।
हम्म। हाँ जी। हाँ, यूट्यूब पे देखा था। तो सर मैंने वही मुझे मीन्स ऑनलाइन चाहिए था, मैं क्योंकि क्लासरूम नहीं अटेंड कर सकता था क्योंकि थोड़ा, तो वही मैं ऑनलाइन बैच के बारे में देखा तो मैंने ऑनलाइन ज्वाइन किया और स्टार्ट किया मैंने वही लगभग पिछले गेट के बाद वही फरवरी मार्च के अराउंड। तो उस समय वही तब से मैंने स्टार्ट किया। मैं चाह रहा था कि मेरे कुछ कुछ सब्जेक्ट में मीन्स ऐसा था जैसे मान लीजिए कम्युनिकेशन है, तो मैं जैसे एनालॉग पढ़ रखा हूँ, डिजिटल मेरा थोड़ा वीक था, और गेट में गेट क्या होता है कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्ट बेस्ड एग्जाम है, तो ऐसा नहीं है कि आप दो महीने पढ़ के कर दोगे। तो मीन्स वही मैं थोड़ा चाहता था कि एक ऑर्गेनाइज्ड वे में पढ़ूँ मैं इस साल, तो इसीलिए मैंने ऑनलाइन को ऑनलाइन क्लासेस ज्वाइन की, जो लाइव क्लासेज हैं अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन की, तो उस पर मुझे काफ़ी हेल्प मिली। मीन्स मुझे प्रैक्टिस भी करना था कॉन्सेप्चुअली भी और बाई क्वेश्चंस भी, तो उसमें मुझे काफ़ी मदद मिली।
अच्छा, मतलब अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन ने डेफिनेटली आप एक लेवल तक पहुंच गए थे, लेकिन उस लेवल तक पहुंचने के लिए, अंडर हंड्रेड लेवल तक पहुंचने के लिए आपको फैकल्टी, तो आपको कौन-कौन से सब्जेक्ट्स में किस-किस फैकल्टी से अपनी इस प्रिपरेशन में थोड़ा हेल्प मिला?
हाँ। हाँ जी।
लाइक आपने बताया कि थाउजेंड रैंक तक आप ऑलरेडी पहुंच चुके थे। आ, मैं यहाँ पर उन लोगों को भी बताना चाहूँगा, अभी इसी साल जो रिजल्ट आया कई स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो थर्ड ईयर में अभी हैं, इलेक्ट्रिकल में, ईसी में और अदर ब्रांचेज में भी, जिनका इलेवन हंड्रेड थाउजेंड के आसपास रैंक है। तो आप जरूर सीखिएगा कि क्योंकि आपके पास अब वही स्टेज है जिस स्टेज पर सुमित थे, तो अब अगले साल आपको भी अंडर हंड्रेड रैंक में कैसे आना है। तो कौन-कौन से सब्जेक्ट्स में किस तरह से फैकल्टीज ने आपको हेल्प आउट किया?
बेसिकली जैसे कम्युनिकेशन की बात करें तो रेनू सर से मुझे काफ़ी हेल्प मिली। डिजिटल कम्युनिकेशन मेरा काफ़ी वीक था कुछ कुछ पार्ट जैसे पैरिटी एंड नॉइज़ वगैरह। और सर नेटवर्क की बात करें तो रवि सर ने नेटवर्क और ईएससी का मैं भी ईएससी का भी मैं साथ में कर रहा था, तो मेजरमेंट वगैरह भी उन्होंने मदद की सर। जैसे आपसे E M F T and math, और सर एनालॉग ईडीसी की बात करें तो लॉरेंस सर, तो सर ऐसे ही कंट्रोल में कंट्रोल में बात करें तो सर संतोष सर।
संतन सर का। तो डेफिनेटली मतलब आपने उनमें, अच्छा ये तो आपने किया, उसके अलावा जैसे मैनेजमेंट जो अड्डा मैनेजमेंट ने आपको स्पेशली जब आपका ये बैच जब चल रहा था तो इस बैच में किस तरह से हेल्प आउट किया कि जिससे आप इस लेवल तक पहुंच पाए?
सर जैसे हम लोग की क्लासेस चलती रहती थी तो ऑफ टाइम में वो लोग अलग से मींस ऑनलाइन मीटिंग अरेंज करते थे ग्रुप ऑफ स्टूडेंट्स की, वो पूछते थे कि मतलब और किस हिसाब से हम आपकी मदद कर सकते हैं, जैसे प्रैक्टिस को लेके, टीचर्स को लेके फीडबैक वगैरह।
लाइक मुझे याद आ रहा है दिसंबर में एक मीटिंग रखी थी और फिर उसके बाद मैनेजमेंट ने हमको स्पेशली फीडबैक दिया कि स्टूडेंट्स लोग जो हैं अब वो चाहते हैं कि उनका सिलेबस कंप्लीट हो गया है तो उसके बाद क्वेश्चन प्रैक्टिस स्पेशली कराई जाए। तो हमारी जो सारी टीम थी, फैकल्टीज़ की टीम, उन्होंने बैठकर डिसाइड किया कि अब एट द एंड यूट्यूब वाले स्टूडेंट्स हैं उनको मैराथन सेशंस के थ्रू रिवीजन करवाया जाए और जो अड्डा के पेड स्टूडेंट्स हैं उनके लिए क्वालिटी क्वेश्चन सीरीज लेकर के आया जाए। तो हम्म
एंड में जैसे जनवरी में क्वेश्चन के थ्रू रिवीजन करने में काफ़ी मदद मिली।
तो ये तो मैं डेफिनेटली कहूँगा कि अड्डा मैनेजमेंट का एक थोड़ी सा आप लोगों ने फीडबैक दिया और उसके हिसाब से हमने एक्शन लिया और डेफिनेटली उससे ओवरऑल आपको हेल्प मिली और कई स्टूडेंट्स हैं जिनको यहाँ से इस क्वालिटी क्वेश्चन सीरीज से भी काफ़ी हेल्प मिला। तो अब आप आ, आ, जो ये आ, अभी आपका 36 रैंक आया, इससे आगे का प्लानिंग क्या है कि एमटेक करने का प्लानिंग है या पीएसयू में जाने का प्लानिंग है, या अभी तो एक बार इसको साइड में रख के एक अचीवमेंट को आप चाहते हो कि ईएससी मेंस पर फोकस होकर के काम करना है?
मास्टर्स का तो मेरा प्लान नहीं है क्योंकि पिछले सालों में मैं बिल्कुल भी मास्टर्स नहीं करना चाहता था, तो अभी तो फ़िलहाल मैं ईएससी मेंस के लिए फोकस करूँगा, बाकी डेफिनेटली पीएसयूज वगैरह के लिए इंटरव्यू में जब भी होगा तो दूंगा। अभी वैसे मेरा last to last year GATE के through airport authority of India में भी सर हो रखा है, अभी उसकी ज्वाइनिंग नहीं है, अभी जो वैकेंसी आई थी।
ये तो वही बात होगी, मैं कह रहा था एक बार एक लेवल पर पहुंच जाते हैं उसके बाद तो लाइन लगा करके, बट उस टाइम तक मोटिवेट बन मोटिवेशन जो है वो बनाए रखना जरूरी हो जाता है, है ना। तो इस बीच में आपको कई बार फील हुआ होगा कि डिमोटिवेट हो गया हूँ मैं, लाइक स्टूडेंट्स के हम लोग के पास क्वेरीज भी आती रहती हैं, तो क्या आपको फैकल्टीज इस बीच में मोटिवेट भी करते रहे या लाइक कोई पुराने आपके सीनियर्स हैं जिन्होंने मोटिवेशन दिया हो या फैकल्टीज ने मोटिवेट किया हो?
सर फर्स्ट ऑफ ऑल मैं कहूँगा मेरी फैमिली में जैसे मेरे पेरेंट्स बहुत हेल्पफुल रहे, मेरे पिताजी एंड मेरे भैया अभी वो वो भी इंजीनियरिंग फील्ड से हैं, वो इलेक्ट्रिकल से हैं, वो अभी यूपीपीसीएल में एसडीओ हैं, तो उन्होंने भी काफ़ी मीन्स हमेशा मदद की, मोटिवेशन कभी मीन्स ऐसा नहीं लगा।
हम्म
और सर टीचर्स की बात करें तो ऑब्वियसली सर अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन में टीचर्स भी कांस्टेंट मोटिवेशन का सोर्स थे सर। मीन्स कई बार जैसे कम्युनिकेशन में रेनू सर हैं तो उनसे मेरी पर्सनली भी कई बार बात हुई है, तो काफ़ी कुछ मोटिवेशन।
हम्म अच्छा, अब एक लास्ट जो रह जाता है वो ये रह जाता है कि स्टूडेंट जब अपनी पूरी प्रिपरेशन कर चुके होते हैं तो लास्ट का जो ड्यूरेशन होता है जहाँ पर एक प्रेशर होता है, वो पीयर प्रेशर में लाइक लास्ट के पंद्रह दिन रह गए, बीस दिन रह गए, उस टाइम पर स्ट्रेटजी क्या है आपकी तरफ से जो आप स्टूडेंट्स को सजेस्ट करोगे कि उस टाइम पर रिवीजन कैसे करना है? उस टाइम पर एक प्रेशर ये भी फील होता है कि चीज़ें हमारे माइंड से आउट हो गई हैं, भूल रहे हैं, तो उसको कॉन्फिडेंस के साथ कैसे रहना है और अपने नोट्स वगैरह किस तरीके के बनाएं, शॉर्ट नोट्स की लास्ट में जा करके जो है वो पंद्रह बीस दिन में आप पूरे सिलेबस को बहुत अच्छे से कवर कर लें?
सर फर्स्ट ऑफ ऑल मैं थोड़ा जैसे होते हैं कई लोग, मैं देखा है कि शॉर्ट नोट्स बनाते हैं, मैं सर शॉर्ट नोट्स पे बिलीव नहीं करता। मेरे खुद के नो जैसे नोट्स हैं, क्लास नोट्स जो भी हैं, तो मैं जैसे मेरा कोई नोट्स है, मुझे अगर एक घंटे में रिवीजन करना है मैं उसी नोट्स से कर लूँगा, अगर दस घंटे में करना है तो कर लूँगा उसी हिसाब से, क्योंकि मुझे उससे लगता है कि हर पॉइंट दिख जाता है एक बार करने में। और जहाँ तक सर बात है लास्ट फिफ्टीन डेज की, तो जनवरी में तो लगभग मैंने फुल टेस्ट वगैरह दिए हैं, लगभग मैंने twenty twenty two twenty three full test दिए हैं ऑनलाइन टेस्ट सीरीज वगैरह के, तो उससे काफ़ी मदद मिली। क्वेश्चन के थ्रू मेरे काफ़ी कॉन्सेप्ट क्लियर हुए। जैसे ये कम्युनिकेशन है, कम्युनिकेशन में जैसे इस ईयर तो डिजिटल कम्युनिकेशन उतना अच्छा नहीं है, लास्ट थ्री फोर ईयर से काफ़ी अच्छा आ रहा था। तो सर इस बार मैंने कोशिश की कि मैं हर अपने जो मुझे टॉपिक डिफ़िकल्ट लगते थे, जो मैं कई बार छोड़ देता था या अच्छे से नहीं करता था, उनमें मैं अच्छे से गया था। लेकिन हाँ, इस बार का पेपर थोड़ा हल्का सा आसान आया था। तो लास्ट लास्ट जनवरी में तो मेरा यही था कि मैं फुल टेस्ट के थ्रू ही कर रहा था। और ये जो सर आपकी ये क्वालिटी क्वेश्चन सीरीज थी अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन की, उसके थ्रू भी क्वेश्चंस के थ्रू क्वेश्चंस लगाए तो उसके थ्रू मीन्स लगता है कॉन्फिडेंस आता है। तो सर एक एक इसको एक कॉन्फिडेंस लेवल था, मुझे लग रहा था मीन्स गेट अच्छा जाएगा इस बार।
हम्म, और हमने वहाँ पर ट्राई भी किया था कि क्वेश्चन एक टाइम पर एक क्वेश्चन हो जिसमें चार कंसेप्ट सीखने को मिल जाए, तो कम टाइम पे ही बच्चों को ज़्यादा कंसेप्ट रिवाइज हो जाए, तो ऐसा हमने भी ट्राई किया था, उस हिसाब से हमने क्वेश्चंस भी डिजाइन किए थे। तो हम्म।
और सर एक चीज़ मैं और ऐड करना चाहूँ तो जैसे अगर हम बात करें गेट है, जैसे इस बार फिफ्थ फरवरी का गेट था, तो लास्ट वन वीक मैं यही कहना चाहूँगा कि मीन्स बहुत ज़्यादा रश नहीं करना चाहिए कि नहीं ये भी कर लेते हैं वो भी कर लेते हैं। आप प्रिपरेशन किए हैं छः सात महीना जितना भी है वो वो इनफ है, आप किए हैं तो गेट ऐसा नहीं है कि आपका थ्योरेटिकल पेपर आता है कुछ थ्योरी रट के चले आए, गेट है पूरा कॉन्सेप्चुअल पेपर, न्यूमेरिकल बेस्ड ज़्यादातर है। तो लास्ट वन वन वीक में मैं यही कहूँगा कि सिंपल सा रिवीजन, मैं फुल टेस्ट भी लास्ट छः सात दिन में तो नहीं दिया था, वही मैं ट्वेंटी एट थर्टी तक दिया था। फिर मेरा यही था कि कुछ कुछ पॉइंट मैं रिवाइज करता रहता था, जैसे मैंने बुक मार्क कर रखे हैं ऑनलाइन टेस्ट सीरीज में, या फिर मैंने हाईलाइट कर रखे हैं कुछ कुछ पॉइंट, तो वही मैं देख लेता था, लेकिन आसान वे में मैं वही। और उस समय ये था कि मैं खुद को थोड़ा बाकी डिस्टर्बेंस से बाहर, आउटसाइड डिस्टर्बेंस से कट करने की कोशिश कर रहा था कि थोड़ा फोकस हूँ एग्जाम के लिए। तो वही मैं ये कहूँगा कि लास्ट वन वीक में बहुत ज़्यादा रश नहीं करना चाहिए कि ये भी कर लें वो कर लें, आपने जो कर रखा है एक वीक में कुछ नहीं होता, रिवीजन कर सकते हैं आप, यही है।
अच्छा, अब जब डिस्ट्रैक्शन की बात आई कि बाहर आउटसाइड से थोड़ा डिस्ट्रैक्शन, तो एक एक जो बड़ा क्वेश्चन यहाँ पे स्टूडेंट्स के लिए अभी आज के टाइम पे होता है कि सोशल मीडिया से जो डिस्ट्रैक्शंस हैं उनसे कैसे बचा जाए, तो उसको आपने कैसे मैनेज किया पूरे इस अपनी प्रिपरेशन जर्नी में?
सर सोशल मीडिया की बात करें तो मैं वैसे तो खुद मीन्स ऐसा नहीं कि मैं खुद इंगेज्ड हूँ, जैसे मैं पोस्ट कर रहा हूँ कुछ, लेकिन मैं ट्विटर खोल लेता था, फेसबुक वगैरह मैंने हटा रखा था अभी, ट्विटर वगैरह मैं खोल लेता तो उससे क्या है दुनिया में क्या चल रहा है पता चलता रहता है। लेकिन फिर भी लास्ट कुछ टाइम में मैं वही है कि कभी-कभी जैसे मान लीजिए रात में सोने जा रहा हूँ तो थोड़ी देर देख लिया। वैसे मैंने मैं बोलूँ तो लास्ट 1-2 मंथ में खुद को थोड़ा आइसोलेट करने की कोशिश की इन चीज़ों से, अभी भी मैं कर रहा हूँ, बहुत ज़्यादा मैं इंगेज नहीं रहता हूँ, लेकिन वही है कि ये पर्सन टू पर्सन डिपेंड करता है कि आप कैसे मैनेज कर सकते हैं। कुछ लोग होते हैं जो मैनेज कर लेते हैं हर तरफ से, कुछ लोग होते हैं जैसे जैसे मैं जैसे स्पोर्ट्स वगैरह देखता हूँ, तो फीफा वर्ल्ड कप चल रहा था, एग्जांपल देना चाहूँ नवंबर दिसंबर में, तो मैं मैचेस देखता था रात में, लेकिन ये था कि मैं मीन्स उस मुझे इंटरेस्ट था स्पोर्ट्स में, मैं देखता था, तो उस समय तो खैर टाइम था तो मैं देख लेता था, लेकिन उसके बाद मैंने थोड़ा अवॉइड करने की कोशिश की। तो वही है सर, होता क्या है कई बार मान लीजिए हमारे पास 2 घंटे का फ्री टाइम है, तो मान लीजिए हमें लगता है वो देख लिए, तो मुझे ऐसा लग रहा, ऐसा फील होने लगा था कि मान लीजिए मैं 2 घंटे कुछ कर रहा हूँ, तो उसकी जगह रेस्ट करना मैं प्रीफर करता था कि खुद जैसे मान लीजिए उससे क्या होता है थोड़ा माइंड रिलैक्स रहता है।
माइंड भी थोड़ा सा रिलैक्स हो जाएगा और एनर्जी।
अब ऐसे में क्या है कहीं कहीं हम बिजी हैं, कहीं मूवीज या टीवी सीरीज या स्पोर्ट्स कुछ भी देख रहे हैं, तो ऐसा लगता था कि दिमाग थोड़ा, माइंड थोड़ा थक गया, जब पढ़ने बैठेंगे तो उसका इफेक्ट कहीं ना कहीं पड़ता है सर।
हम्म। तो एक बार यहाँ पर जो आपके जूनियर्स हैं, जो अब अगले साल, अगले आने वाले सालों में डेफिनेटली वो भी रैंकर बनने वाला है और यहाँ पर आएंगे, आकर के वो भी अपना एक्सपीरियंस शेयर करेंगे, उनको लास्ट कुछ मोटिवेशन के लिए कि इतने ड्यूरेशन तक जो आप मोटिवेट रहे, तो ऐसा कुछ बताओगे आप कुछ कि वो भी मोटिवेट रहे?
सर फर्स्ट ऑफ ऑल यही कहना चाहूँगा कि जैसे होते हैं कुछ लोग डिमोटिवेट हो जाते हैं, नहीं गेट में मार्क्स नहीं आ रहे हैं, तो पहली चीज़ होती है हमें अपनी खुद के पोटेंशियल, क्या वीकनेस है क्या स्ट्रेंथ है उसके बारे में पता होना चाहिए कि कौन सा टॉपिक लैक कर रहे हैं क्या कर रहे हैं, तो उसके हिसाब से हम अपनी एनालिसिस कर सकते हैं। जैसे मैंने इस बार कुछ कुछ कोशिश करने को, ट्राई करने की कोशिश की थी, जैसे मेरा डिजिटल कम्युनिकेशन है हल्का वीक जा रहा था गेट के हिसाब से, और कुछ टॉपिक है जैसे ई एम एफ टी है सर, इसमें आपसे काफ़ी मदद मिली, तो ऐसे ही कुछ कुछ टॉपिक है मैंने उन्हें पॉइंट आउट किया, उस पर काफ़ी मैंने का, आ, काम किया, मीन्स क्वेश्चंस वगैरह मैंने काफ़ी प्रैक्टिस की, आ, तो वही है। और उसके अलावा रेगुलर पढ़ने की अगर मैं बात करूं तो मैं हमेशा दो चीज़ों पे सर फोकस करता था। मैं उन लोगों में से नहीं हूँ मैं जो दस घंटा बारह घंटा पढ़ रहा हूँ, मैं अगर आठ घंटा बैठ रहा हूँ तो मेरा ये है कि मैं थोड़ा इफेक्टिवनेस मेंटेन करने की कोशिश करता था दो चीज़ों पे, एक कंसिस्टेंसी एक इफेक्टिवनेस। मान लीजिए किसी दिन मैं नहीं भी पढ़ा हूँ तब भी मैं कोशिश करता था चार पाँच घंटा तो बैठूँ ही अपने ऑफ डे में भी। तो वही सर दो चीज़ें, कंसिस्टेंसी एंड इफेक्टिवनेस में मैंने मेरा मतलब हमेशा फोकस रहता है जब भी मैं करता हूँ।
तो मुझे एक बार क्या है कि जब से ऑनलाइन फील्ड में जब आए हैं तो बच्चों के साथ एक बार वो स्क्रीन के साथ तो इंटरेक्शन होता है, तो आप यहाँ पर आए अपना टाइम निकाल करके, तो वो एक वो पुरानी वाली फीलिंग आ गई जब पुराने रैंकर्स मिलने आते थे, जब रैंक निकल के आती थी, तो एक बार वो सारी चीज़ें थोड़ा सा वापस से थोड़ा सा आ गई हैं, तो बहुत अच्छा फील हुआ कि आप अपना टाइम निकाल करके आए।
सर अच्छा लगता है सर अपॉर्चुनिटी देने के लिए <laughs> बहुत बहुत थैंकफुल हूँ सर गेट अड्डा का।
तो मैं अब लास्ट में आपको अपनी कॉन्ग्रेचुलेशंस तो खैर दे ही चुका हूँ, बेस्ट विशेष दूंगा कि आपका ESE का जो मेंस है उसके लिए भी इसी तरीके से अपना कंटिन्यूटी जो है उसको मेंटेन करके रखो और उसको भी बहुत अच्छे से फोड़ो, और उसके बाद उसका इंटरव्यू होगा उसको भी बहुत अच्छे से करो, और गेट के थ्रू भी आपका बहुत अच्छा रैंक आया, सारी अपॉर्चुनिटीज़ का तो द्वार खुल ही गया अब गेट से, तो वो सारी अपॉर्चुनिटीज़ मिलती रहेंगी। तो इसके बाद भी जब आप एक, अ, इन सारी अपॉर्चुनिटीज़ के बाद एक जगह पर पहुंच जाएंगे तो मैं वापस से रिक्वेस्ट करूंगा कि एक बार आकर के वापस से कभी आकर के Adda247 के सारे स्टूडेंट्स को वापस से आकर के एक बार अपनी इस जो भी जर्नी का जो एंड होता है उसके आसा, हालांकि ये जो, अ, जर्नी है इसका कभी एंड होता नहीं है, आप एक पायदान पर पहुंचोगे उसके बाद और आगे कोई पहाड़ नजर आएगा उसको भी आप जीतने का ट्राई करेंगे। तो आप उसी तरीके से पहाड़ दर पहाड़ चढ़ते रहें। इसी विशेष के साथ मैं इस सेशन को एंड करूंगा और डेफिनेटली स्टूडेंट्स को इससे काफ़ी कुछ मोटिवेशन और काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। So thank you very much Sumit.
Sir thanks, thank you sir very much.